NDPS के cases में section 50 के संदर्भ में सुप्रीम कोर्ट ने guidelines जारी की। इस केस में accused से एक किलो 200 ग्राम चरस उसके बैग में बरामद हुई, परंतु ट्रायल कोर्ट ने यह कहते हुए accused को बरी कर दिया कि नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने section 50 का वायोलेशन की है, जिसके खिलाफ एनसीबी ने हाई कोर्ट ने ट्रायल कोर्ट का फैसला पलट दिया और accused को सजा सुना दी, जिसके खिलाफ accused सुप्रीम कोर्ट गया। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला देते हुए कहा accused के पर्सनल सर्च के संबंध में guidelines जारी करते हुए कहा अगर रिकवरी के दौरान section 50 की पालना नहीं की जाती तो accused को बरी किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने आगे कहा section 50 तभी लागू होगा जब accused की पर्सनल सर्च की जाएगी और अगर accused के बैग या वाहन की तलाशी पर यह लागू नहीं होगा। सुप्रीम कोर्ट ने कहा पुलिस ऑफिसर की ड्यूटी है वो accused को साफ साफ बताए कि accused का कानूनी अधिकार है, वो अपनी पर्सनल सर्च किसी गैजेटेड ऑफिसर या मैजिस्ट्रेट से करवा सकता है। अगर accused इस राइट को यूज नहीं करता तो भी पुलिस ऑफिसर यह बात रिटन में लेगा। सुप्रीम कोर्ट ने कहा accused की सजा बरकरार रखते हुए कहा बरामदगी accused के बैग से हुई है, पर्सनल सर्च से नहीं, इसलिए section 50 का वायोलेशन नहीं हुआ है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, share करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।